Hello everyone, welcome to IFAS और आप सभी को इंडिपेंडेंस डे की बहुत सारी शुभकामनाएं। तो इस इंडिपेंडेंस डे को खास बनाने के लिए आप लोगों के लिए हम लोग कुछ सरप्राइज़ भी लेकर आए हैं। बट एक और इम्पॉर्टेंट बात बता दूं कि आज के सेशन में हम लोग किस पर चर्चा करने वाले हैं, linearly independent सेट और linearly dependent सेट। अगर आप लोग IIT JAM या CUET के एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हो तो ये दोनों टॉपिक इस एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो आज के सेशन में हम एल आई और एल डी सेट क्या होता है, उनकी कुछ रिजल्ट और प्रॉपर्टीज़ और एग्जाम्पल पर चर्चा करेंगे। और उसके साथ साथ मैं बता दूं आप लोगों को इंडिपेंडेंस डे के इस स्पेशल मौके पर आप लोगों के लिए हम कुछ सरप्राइज लेकर आए हैं। आप सभी लोग हमारे साथ लाइव कोर्सेस में जुड़ सकते हैं सिर्फ ट्रिपल नाइन में नाइन में और रिकॉर्डेड कोर्सेस में जुड़ सकते हैं सिर्फ टू ट्रिपल नाइन में। मतलब अब आप तीन हज़ार रुपये से कम में भी आई I T N बन सकते हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, प्ले स्टोर से IFAS का ऐप डाउनलोड करके अपने आप को रजिस्टर कर लीजिए और इस कोर्स को परचेज कर सकते हैं। बस आप ध्यान रखना, इस कोर्स को परचेज करने के लिए आपको क्या करना होगा, एक प्रोमो कोड यूज करना है जो कि है इंडिया। और इस ऑफर के लिए अब सिर्फ एक दिन बचा हुआ है, अगर आपने अभी तक इनरोल नहीं किया, इस ऑफर का फ़ायदा नहीं है तो उठा लीजिए, ठीक है। चलिए, और एक इंपॉर्टेंट चीज़ आप लोगों को बता दूं, अगर आप जैम एग्जाम क्रैक करना चाहते हो तो linear algebra exam point of view से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो IIT JAM के सिलेबस के अकॉर्डिंग कंप्लीट linear algebra का लेक्चर सीरीज हमने आप लोगों के लिए फ्री कर दिया है, जहां पर हम लोग लगभग आपको पचास घंटे का लेक्चर दे रहे हैं। ट्वेंटी फोर फिफ्टी आवर्स का लेक्चर्स मिलेगा, टोटल ट्वेंटी फोर लेक्चर्स होंगे, हर लेक्चर लगभग दो घंटे का। हर लेक्चर के बाद दस क्वेश्चन का आपको टेस्ट मिलेगा और हर लेक्चर का पीडीएफ मिलेगा आप लोगों को। अगर आप लोग जैम एग्जाम में अच्छा रैंक लाना चाहते हैं, टॉप के आईआईटी में जाना चाहते हैं, तो इस linear algebra के रिकॉर्डेड कोर्स को आप लोग बिल्कुल देखिएगा। ये कम्प्लीटली आप लोगों के लिए फ्री कर दिया गया है। अगर आप जैम में अच्छा रैंक लाना चाहते हैं तो डेफिनेटली आप लोगों को देखना चाहिए, क्योंकि linear algebra exam point of view से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और तो ये आपको कहाँ पर मिलेगा, आप क्या करिए, प्ले स्टोर से IFAS का ऐप डाउनलोड करिए, अपने आप को रजिस्टर करिए। रजिस्टर करते वक्त आपसे एग्जाम पूछा जाएगा, तो आपको exam IIT JAM mathematics select करना है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और हम बात करते हैं एल आई और एल डी सेट पर। तो चलिए सबसे पहले हम लोग देखते हैं linearly independent सेट क्या होता है। तो अगर मैं linearly independent सेट की बात करूं, जैसे कि सपोज मैं आपको कोई एक सेट दे देता हूं, से मैं सेट क्या लेता हूं, लेट we और एफ एक वेक्टर स्पेस ले लेता हूं, एस इसका कोई एक सबसेट ले लेता हूं, किसका, वी और एफ का। सपोज एस में कुछ एलिमेंट है, से एक्स वन है, एक्स टू है and so on X N है। तो इस सेट को मैं linearly independent कब कहूँगा, इस सेट को मैं linearly independent तभी कहूँगा जब मैं क्या करूँ, इसके एलिमेंट का मैं linear combination equal to zero ले लेता हूँ। एस के जो एलिमेंट है उनका लीनियर कॉम्बिनेशन इक्वल टू मैं क्या करता हूँ, जीरो ले लेता हूँ। तो ये आपको ऐसा मिलेगा, alpha one x one plus alpha two x two and so on plus alpha n x n equal to zero ले लेता हूँ। इसको सपोज मैं इक्वेशन स्टार नाम दे देता हूँ और मैं ये बता पाऊँ कि लीनियर कॉम्बिनेशन एक ही सेट पर आपका जीरो हो सकता है। एस के एलिमेंट का लीनियर कॉम्बिनेशन एक ही सेट पर जीरो हो सकता है जब आपका अल्फा वन, अल्फा टू और अल्फा थ्री ये सारे के सारे जीरो हो जाए। अगर मैं ऐसा कर पाता हूँ तो उस केस में मैं क्या कहूँगा, तो उस केस में मैं कह सकता हूँ कि एक ऐसा हो जाएगा, तो उस केस में आपका जो सेट एस होगा linearly independent कहलाएगा। अगर आप alpha one alpha two and so on alpha n इन सभी को अगर आप जीरो बता देते हो तो आपका सेट linearly independent कहलाता है। ठीक है, तो चलिए एक बार मैं प्रॉपर डेफिनेशन लिख लेता हूँ। अगर एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूँ तो एल आई और एल डी सेट पर एग्जाम में हमेशा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो एक, एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर एक वेक्टर स्पेस ले लेता हूँ। लेट वी और F is a vector space. Let V over F मैं क्या ले लेता हूँ, इज अ वेक्टर स्पेस। तो वी ओवर एफ यहाँ पर मैंने एक वेक्टर स्पेस ले लिया है। एंड सपोज मैं क्या ले लेता हूँ, एस लेता हूँ। S is equal to, S में कुछ एलिमेंट हम लोग ले लेते हैं जो हमारे वेक्टर स्पेस का सबसेट है। तो suppose S is equal to मैं क्या ले लेता हूँ, एक्स वन लेता हूँ, एक्स टू लेता हूँ and so on X N लेता हूँ, which is a subset of V over F ले लेता हूँ। देन एक्स को हम क्या कहेंगे, then X is said to be, then X is said to be linearly independent, linearly independent. और शॉर्ट फॉर्म में आप इसे एल आई भी लिख सकते हो। इसको हम linearly independent या एल आई कब कहेंगे, इसे हम linearly independent या एल आई तभी कहेंगे जब मैं इसके एलिमेंट का linear combination equal to zero ले लूँ। चलो मैं इसके एलिमेंट का linear combination equal to zero ले लेता हूँ, और अगर मैं बता पाऊँ कि ये लीनियर कॉम्बिनेशन जीरो के इक्वल सिर्फ एक ही शर्त पर पॉसिबल है, जब सारे के सारे अल्फा आई आपके जीरो हो जाएं, देन आपको क्या बताना होगा, then alpha i is equal to zero for every i, मतलब alpha one alpha two and so on alpha n सारे के सारे क्या होने चाहिए, जीरो होने चाहिए। ठीक है, तो इसी बात को हम लोग दूसरे तरीके से ऐसे भी कह सकते हैं। इसी बात को किसी भी सेट को हम linearly independent कब कहेंगे, जब उसके एलिमेंट का linear combination equal to zero ले लो, या इक्वेशन स्टार जो दिया गया है, अगर इक्वेशन स्टार के पास सिर्फ ट्रिवियल सोल्यूशन हो, मतलब alpha one alpha two alpha n zero हो, तो उस केस में हमारा सेट क्या कहलाता है, linearly independent कहलाता है। तो यहाँ पर आप कह सकते हो S is linearly independent, S आपका linearly independent होगा, कब होगा, if equation star, equation star के पास कैसा हो, if equation star has only trivial solution, equation star के पास क्या होना चाहिए, सिर्फ ट्रिवियल सॉल्यूशन होना चाहिए। If equation star has only trivial solution, ठीक है, तो उस केस में हम इसे क्या कहेंगे, linearly independent. ठीक है, हम एक बार linearly dependent का भी डेफिनेशन देख लेते हैं, फिर एग्जांपल्स की तरफ बढ़ते हैं। तो किसी भी सेट को हम linearly dependent कब कहते हैं, जब उसका लीनियर कॉम्बिनेशन इक्वल टू मैं जीरो ले लूँ। और बता दूं ये लीनियर कॉम्बिनेशन ना आपका जीरो तभी भी मिल रहा है जहां पर एक अल्फा है, कम से कम एक alpha one alpha two alpha n में से एक एलिमेंट ऐसा है नॉन जीरो है और फिर भी आपका लीनियर कॉम्बिनेशन जीरो बन रहा है। <coughs> तो आ जाइए अगले एग्जाम डेफिनेशन पर। तो यहाँ पर आप कह सकते हो let V over F, Let V over F is a vector space. तो सबसे पहले हम वी ओवर एफ एक वेक्टर स्पेस ले लेते हैं। Let V over F is a vector space and S ले लेता हूँ। एस सपोज मैं क्या लेता हूँ, X one X two and so on X N ले लेता हूँ। ये सबसेट है वी ओवर एफ का। देन आप यहाँ पर क्या कह सकते हो, देन आप यहाँ पे कह सकते हो कि एस जो है, then S is, S is linearly dependent. S आपका क्या कहलाएगा, linearly dependent, या शॉर्ट फॉर्म में एल डी। इसको आप एल डी कब कहोगे, जब इसका लीनियर कॉम्बिनेशन इक्वल टू आप क्या ले लो, जीरो ले लो। और बता दो कि सारे के सारे अल्फा आई नॉन जीरो, मतलब कम से कम एक अल्फा आई नॉन जीरो मिल जाएगा। तो suppose alpha one X one ले लिया, अल्फा टू एक्स टू ले लिया and so on plus alpha n X n ले लिया, which is equal to zero, call it as a equation double star. ठीक है, तो आपको क्या बताना है कि कम से कम एक alpha i, then there exist, then there exist at least one alpha i, alpha i is not equal to zero, I की वैल्यू वन टू से लेकर एन तक, मतलब alpha one alpha two alpha n में से कम से कम एक नॉन जीरो होना चाहिए और उसके लिए भी लीनियर कॉम्बिनेशन आपका जीरो मिल जाए। मतलब दूसरे तरीके से अगर आप ऐसे सोचेंगे ना, इक्वेशन स्टार के पास ट्रिवियल तो होगा ही होगा सोल्यूशन ना, डबल स्टार जो दिख रहा है। अगर इक्वेशन डबल स्टार के पास नॉन ट्रिवियल सोल्यूशन आता है, अगर इक्वेशन डबल स्टार के पास नॉन ट्रिवियल सोल्यूशन आता है तो क्या हो जाएगा, आपका सेट एल डी हो जाएगा। तो इसी बात को आप ऐसे कह सकते हो, that is S is L D, S is L D if equation double star has non trivial solution. Equation double star के पास कैसा सोल्यूशन होना चाहिए, non trivial solution. Equation double star has non trivial solution. अगर इक्वेशन डबल स्टार के पास नॉन ट्रिवियल सोल्यूशन आता है तो कैसा बन जाता है, एल डी बन जाता है। ठीक है, तो आगे हमें एक नोट ऐड करना है, बट उससे पहले ना हम लोग कुछ एग्जांपल्स लिख लेते हैं। आप दो लाइन छोड़ सकते हो नोट के लिए, उन एग्जांपल्स के बाद आते हैं। देखो अगर इक्वेशन स्टार के पास सिर्फ ट्रिवियल सोल्यूशन, यहाँ पर देखो इक्वेशन स्टार के पास ओनली दिया है, सिर्फ ट्रिवियल सोल्यूशन होगा तो आपका सेट एल डी एल आई बनेगा। अगर इसके पास अगर नॉन ट्रिवियल सोल्यूशन आता है तो आपका सेट एल डी बन जाएगा। ठीक है, तो चलिए कुछ एग्जांपल्स हम लोग देखते हैं। तो यहाँ पर हमें एक सेट दिया है, हमें शो करना है कि linearly independent है। तो बाय डेफिनेशन अगर हम लोग जाएंगे, सपोज ये आपका पहला वाला सेट एक्स वन है, एक्स टू है, एक्स थ्री है। तो चलिए, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, linear combination equal to zero लेंगे। Linear combination equal to zero, zero जो होता है ना आपके वेक्टर स्पेस का जीरो होता है। ठीक है, तो यहाँ पर हम ले लेते हैं कंसिडर Consider alpha one x one plus alpha two x two and plus alpha three x three is equal to zero. अब यहाँ पर अल्फ़ा वन एक्स वन क्या है, वन जीरो जीरो है, plus alpha two times zero one zero plus alpha three times क्या हो जाएगा, जीरो जीरो वन। अब यहाँ पर जीरो मतलब आर थ्री वेक्टर स्पेस का जीरो, ये आपको मिलेगा, ठीक है। अब आगे अगर मैं बढ़ता हूँ तो इसको ऐसे हम लिख सकते हैं ना, alpha one alpha two alpha three ये किसके इक्वल हो जाना चाहिए, ये जीरो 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 के इक्वल। तो यहाँ से आप क्या बताओगे, अल्फ़ा वन की वैल्यू, अल्फ़ा टू की वैल्यू और अल्फ़ा थ्री की वैल्यू, सभी की वैल्यू जीरो मिल गई। तो इस इक्वेशन के पास, ये जो इक्वेशन स्टार दिख रहा है, इसके पास सिर्फ ट्रिवियल सोल्यूशन है, सारे के सारे स्केलर्स जीरो होंगे तो ही इसका लीनियर कॉम्बिनेशन जीरो के इक्वल आएगा। इसका मतलब एक ऐसा सेट हो गया, linearly independent सेट हो गया। तो यहाँ से आप बता सकते हो since equation star, equation star has only trivial solution, इसके पास सिर्फ ट्रिवियल सॉल्यूशन है। अगर इसके पास सिर्फ ट्रिवियल सॉल्यूशन है तो आपका सेट क्या हो जाएगा, एस जो दिया गया एक ऐसा सेट हो जाएगा, एल आई हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपको linearly independent सेट मिल जाएगा। तो ये पहला एग्जाम्पल था। सिमिलरली अब आगे बढ़ते हैं और कुछ एग्जाम्पल्स हम लोग देखते हैं। अब नेक्स्ट हमें क्या दिया गया है, एक सेट दिया गया है, सपोज ये एक्स वन है, एक्स टू है, एक्स थ्री है। हमें चेक करना, शो क्या करना है कि ये हमारा linearly dependent सेट है। तो इसको हम लोग linearly dependent कैसे शो करेंगे, तो सिंपली हम क्या करते हैं, इसका linear combination equal to zero ले लेते हैं। So consider, consider alpha one x one alpha two x two plus alpha three x three is equal to zero. तो यहाँ पर अल्फा वन टाइम्स एक्स वन आपका टू वन जीरो है, एक्स टू आपका क्या हो जाएगा, फोर टू जीरो हो जाएगा, एंड एक्स थ्री आपका जीरो जीरो वन, और जीरो किसका है, आर थ्री का जीरो है, तो ये आपका थ्री टपल्स वाला जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपका थ्री टपल्स वाला जीरो हो गया। तो यहाँ से अगर आप सिंप्लीफाई करेंगे तो आपको क्या मिलेगा, two alpha one alpha one zero हो जाएगा, plus four alpha two, two times alpha two और जीरो, और यहाँ पर आपको क्या मिलेगा, plus zero zero alpha three is equal to क्या हो जाएगा, जीरो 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 हो जाएगा। तो यहाँ से हम लोग क्या बता सकते हैं, ये आपका हो जाएगा two alpha one plus four alpha two, ये हो जाएगा alpha one plus two alpha two, और ये आपका अल्फा थ्री ये किसके इक्वल हो जाएगा, ये आपका जीरो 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 के इक्वल हो जाएगा। तो यहाँ से हम बता सकते हैं two times alpha one four times alpha two आपका जीरो होगा, alpha one plus two times alpha two आपका जीरो होगा, और अल्फा थ्री आपका जीरो हो जाएगा।
अब देखिए, अब यहाँ पर ये जो पहले दो इक्वेशन है वो दोनों सेम ही है ना। पहले इक्वेशन से अगर मैं टू को कॉमन ले लूँ तो एक ही बात होगा, ये दोनों मिलकर यही सेम इक्वेशन देंगे ना। तो अल्फा वन क्या हो जाएगा, minus two times alpha two के इक्वल, ऐसा हमें कुछ मिल रहा है। मतलब अगर मैं क्या करता हूँ, अल्फा टू की वैल्यू वन ले लूँ तो उस केस में अल्फा वन मुझे क्या मिल जाएगा, माइनस टू मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप कह सकते हो, सपोज आप अल्फा वन, अल्फा टू और अल्फा थ्री, अल्फा वन की वैल्यू से माइनस टू ले लीजिए, ए वन ले लीजिए, ए जीरो ले लीजिए, ये आपका ये जो इक्वेशन स्टार है उसका एक सोल्यूशन है। मतलब ये तो नॉन ट्रिवियल सोल्यूशन है ना, देखो ये नॉन ट्रिवियल सोल्यूशन है, is a solution of equation star, equation star का नॉन ट्रिवियल सोल्यूशन है। तो इसलिए आपका जो सेट है वो क्या हो जाएगा, एल डी हो जाएगा। अगर इक्वेशन स्टार के पास नॉन ट्रिवियल सोल्यूशन आता है तो ये हमारा सेट एल डी बनता है, ठीक है। और यहाँ पर एक बात आप लोग और ऑब्जर्व कर सकते हो, क्या ऑब्जर्व कर सकते हो, ये जो हमारा सेट एल डी है ना, तो उसमें देखो मैं सेकंड वाला जो एलिमेंट है फोर टू जीरो, ये सेकंड वाला एक्स टू को मैं क्या करूं, टू टाइम्स एक्स वन से पहले एलिमेंट से मल्टीप्लाई कर दूं और जीरो टाइम्स थर्ड एलिमेंट से मल्टीप्लाई कर दूं तो भी बन जा रहा है ना। तो एक्चुअली जो सेट linearly dependent होता है या जो सेट एल डी होता है ना, उसमें एक एलिमेंट ऐसा मिलता है जो बाकी एलिमेंट के लीनियर कॉम्बिनेशन में लिखा जा सकता है। जैसे देखो इसमें क्या मिला, four two zero, four two zero ना पहले एलिमेंट के टू टाइम्स इससे मल्टीप्लाई कर दो, जीरो टाइम्स इससे मल्टीप्लाई करके ऐड कर दो, बन जाएगा। अगर कोई सेट linearly dependent होता है तो उस सेट में कम से कम एक एलिमेंट हमें ऐसा मिलता है जो उस सेट के बाकी एलिमेंट के लीनियर कॉम्बिनेशन में लिखा जा सकता है। अगर कोई सेट एल डी है तो, अगर कोई सेट एल आई है तो, तो उस सेट में कोई भी आपको ऐसा एलिमेंट नहीं मिलेगा जो बाकियों के लीनियर कॉम्बिनेशन में लिखा जाए, कोई भी नहीं मिलेगा, ठीक है। तो जो मैंने आप लोगों से कहा था एक नोट लिखना है, तो उस नोट को यहाँ पर हम लिख लेते हैं। तो यहाँ पर आप कह सकते हो if S sub is a subset of V, और साथ में आपको क्या दिया गया, एस अगर आपको दिया जाता है एल डी है, तो इसका मतलब क्या होगा, एस में कम से कम एक एलिमेंट ऐसा मिलेगा जो उस सेट के बाकी कुछ एलिमेंट के लीनियर कॉम्बिनेशन में लिखा जाएगा, alpha one x one plus alpha two x two and so on plus alpha n x n, और यहाँ पर लिख सकते हो for some x one x two, ये जो x one x two x n है ये किसके एलिमेंट है, x one x two x n जो आपके वेक्टर स्पेस एस के एलिमेंट है। For some x one x two and so on x n belongs to S. तो कहने का मतलब ये है अगर कोई सेट linearly dependent होता है तो उस सेट में कम से कम एक एलिमेंट ऐसा हमें मिलेगा जिसे आप बाकी एलिमेंट के लीनियर कॉम्बिनेशन में आप लिख सकते हैं। अगर कोई सेट linearly independent है तो ऐसा हमें कोई भी एलिमेंट नहीं मिलेगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अब एक हमें क्वेश्चन दिया गया है कि सपोज एक सेट दिया गया है एस, एस कैसा सेट है, linearly independent है, तो हमें टी को एल आई शो करना है। तो सबसे पहले ना हमें टी को एल आई शो करना है, तो टी के एलिमेंट का लीनियर कॉम्बिनेशन हम लोग ले लेते हैं। जिस भी सेट को एल आई शो करना है उसके एलिमेंट का हम linear combination equal to zero लेकर फिर आगे बढ़ते हैं ना। तो ले लेते हैं consider alpha times x plus y, beta times y plus z plus gamma times z plus x. तो एस के एलिमेंट का हमने लीनियर कॉम्बिनेशन ले लिया, इक्वल टू जीरो ले लेते हैं, ठीक है। इक्वल टू जीरो ले लेते हैं, तो यहाँ से आप इसको ऐसे कह सकते हो alpha x plus alpha y plus beta y plus beta z plus gamma z plus gamma x is equal to zero. तो अल्फा एक्स वाले टर्म एक साथ ले लेते हैं, alpha plus gamma times x हो जाएगा, alpha plus beta times y हो जाएगा, plus beta plus gamma times आपका क्या हो जाएगा z equal to zero. But आपको क्या दिया गया, आपका जो सेट है एक्स वाई जेड एक ऐसा सेट है linearly independent है ना। तो यहाँ पर आपको दिया गया है सिंस आपका जो सेट है S, S is equal to X Y Z, एक ऐसा सेट है, ये linearly independent सेट है। अगर ये linearly independent सेट है तो इसका मतलब क्या होगा, इसका मैं कोई भी लीनियर कॉम्बिनेशन, इसके एलिमेंट का मैं कोई भी लीनियर कॉम्बिनेशन अगर इक्वल टू मैं जीरो लेता हूँ तो वहां पर सारे स्केलर्स जीरो होंगे ना। मतलब अल्फा प्लस गैमा जीरो होगा, alpha plus beta gamma zero होगा, बीटा प्लस गैमा भी आपका क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो यहाँ से आप बता सकते हैं अल्फा प्लस गैमा आपका जीरो होगा, अल्फा प्लस बीटा आपका जीरो होगा, बीटा प्लस गैमा आपका जीरो होगा। Call it as equation one two and three. तो अगर इक्वेशन वन टू और थ्री को आप सॉल्व करोगे तो सॉल्व करने के बाद आपको क्या मिलेगा, तो यहाँ पर आप कह सकते हो ऑन सॉल्विंग, आप वन टू थ्री को सॉल्व कर लीजिए। सॉल्व करने के बाद आपको अल्फा भी, बीटा भी और गैमा भी आपको तीनों जीरो मिल जाएंगे। मतलब इस इक्वेशन स्टार के पास सिर्फ ट्रिवियल सॉल्यूशन है, तो इसलिए एक ऐसा सेट हो जाएगा हमारा एल आई बन जाएगा। तो यहाँ पर आप कह सकते हो equation star has only trivial solution, equation star has only trivial solution, equation star के पास सिर्फ ट्रिवियल सॉल्यूशन है। तो यहाँ से आप बता सकते हो आपका सेट एस, एस नहीं टी था ना, टी आपका क्या हो जाएगा, टी इज एल आई, ठीक है। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हो, डेफिनेशन का यूज करके बता सकते हो, ठीक है। अब उसके आगे हम लोग कुछ रिजल्ट और प्रॉपर्टीज देख लेते हैं। रिजल्ट और प्रॉपर्टी की मदद से भी हम लोग पता कर सकते हैं कि हमारा सेट एल आई है या एल डी है। तो नेक्स्ट हम लोग आ जाते हैं रिजल्ट एंड प्रॉपर्टीज पर। तो पहला रिजल्ट क्या कहता है, अगर किसी सेट में ना आप देखो, अगर आपको कोई सेट दिया गया है, अगर उस सेट में जीरो वेक्टर हो तो हमेशा एल डी होगा। तो यहाँ पर आप लिख लीजिए any set containing zero vector, any set containing Any set containing zero vector is L D, ये हमेशा एल डी बनेगा। क्योंकि जैसे कि मान लीजिए एक मैंने सेट ले लिया एस, एस में क्या ले लेता हूँ, से zero x one x two and so on x n ले लेता हूँ। अगर मैं इसका लीनियर कॉम्बिनेशन लूँ तो से alpha naught into zero plus alpha one x one and so on plus alpha n x n equal to, अगर मैं जीरो ले लेता हूँ तो सपोज मैं क्या करता हूँ, अल्फा नॉट की वैल्यू वन ले लेता हूँ, अल्फा वन अल्फा टू और सारे अल्फा एन, इन सभी को अगर मैं जीरो ले लूँ तो ये देखो इक्वेशन स्टार को सेटिस्फाई कर रहा है ना, बट इसके पास नॉन जीरो सोल्यूशन आ गया ना। तो जैसे ही नॉन ट्रिवियल सोल्यूशन आता है हमारा सेट एल डी हो जाता है। तो अगर आपको कोई सेट दिखे, अगर आपसे दिया जाए ना चेक करने के लिए कि देखो भाई ये सेट एल आई है या एल डी है, अगर सेट में आपको जीरो वेक्टर दिखता है तो देखते ही आपको पहचान जाना है कि भाई इसमें जीरो वेक्टर है तो ये कभी भी एल आई तो नहीं होगा, ये हमेशा एल डी होगा। ठीक है, तो ये आपका फर्स्ट रिजल्ट है, any set containing zero vector is always L D. Second पर आ जाते हैं, any set containing, any set containing only one element, any set containing only one element which is, which is not zero, that set is L I. अगर किसी सेट में सिर्फ एक एलिमेंट है और वो ज-, उस जो एलिमेंट है वो नॉन जीरो एलिमेंट है, तो ऐसा सेट हमेशा एल आई होता है। <coughs> क्यों होता है देख लेते हैं। सपोज एक मैंने सेट ले लिया एस, एस के पास सिर्फ एक एलिमेंट लेता हूँ एक्स, और मैं क्या कहता हूँ ये नॉन जीरो है, तो इसके एलिमेंट का अगर मैं लीनियर कॉम्बिनेशन ले लेता हूँ, consider alpha into x equal to zero. अब देखो, अब आपको पता है अगर अल्फा डॉट एक्स जीरो है तो इन दोनों में से कोई एक जीरो होगा ना, बट आपको क्या पता है अल्फा ही जीरो होगा। क्यों अल्फा जीरो? क्योंकि एक्स आपका नॉन जीरो, तो उस केस में अल्फा जीरो हो जाएगा। तो यहाँ से आपका सेट कैसा बन जाएगा, linearly independent बन जाएगा। मतलब अगर किसी सेट में सिर्फ एक एलिमेंट है और वो एलिमेंट नॉन जीरो है तो ऐसा सेट हमेशा कैसा सेट बनता है, linearly independent सेट बनता है। ठीक है, <coughs> अब नेक्स्ट पर आ जाते हैं, थर्ड पर। यहाँ पर आप कह सकते हो a set containing two vector. अगर किसी सेट में दो एलिमेंट है, a set containing two vector, a set containing two vector is L D if and only if one of them is a scalar multiple of other, if and only if one of them, one of them is scalar multiple of other, one of them is a scalar multiple मतलब इसे हमें दो पार्ट में शो करना पड़ेगा। ये क्या कहता है, अगर किसी सेट में सिर्फ दो ही एलिमेंट है और वो दो एलिमेंट एक दूसरे के मल्टीपल हैं तो हमेशा linearly dependent होगा, ठीक है। या कोई सेट अगर linearly dependent है, दो ही एलिमेंट है, तो एक दूसरे के मल्टीपल हो जाएंगे। तो चलिए पहला पार्ट हम लोग शो करते हैं। अज्यूम कर लेते हैं हम एक सेट ले लेते हैं से एक्स वन एक्स टू, और एक ऐसा सेट है एल डी है, ठीक है। अगर ये एल डी है तो इसका लीनियर कॉम्बिनेशन अगर इक्वल टू जीरो लोगे तो आपको नॉन ट्रिवियल सोल्यूशन मिलेगा, अगर ये एल डी है तो, है ना। तो यहाँ पर हम ले लेते हैं consider, consider alpha one x one plus alpha two x two is equal to zero. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इफ अल्फा वन, अब देखो अल्फा वन अल्फा टू अगर इक्वल टू जीरो ले रहे हो, alpha one x one plus alpha two x two zero ले रहे हो, तो इसके पास नॉन ट्रिवियल सोल्यूशन है। मतलब अल्फा वन और अल्फा टू में से कम से कम एक नॉन जीरो जरूर होगा ना। सपोज अगर अल्फा वन नॉन जीरो मिलता है तो उस केस में इसको आप ऐसे लिख सकते हो ना, ये आपका क्या हो जाएगा alpha one x one is equal to minus alpha two x two हो जाएगा। तो यहाँ से x one alpha one non zero है तो दोनों साइड डिवाइड कर दीजिए, तो minus alpha two by alpha one times आपको क्या मिल जाएगा एक्स टू। तो देखिए एक्स वन और एक्स टू एक दूसरे के मल्टीपल हो गए, है ना। अगर सपोज अगर आपका अल्फा टू नॉन जीरो होता है तो उस केस में इसको हम ऐसे लिख सकते हैं अल्फा टू एक्स टू, इस इक्वेशन को, इक्वेशन स्टार को हम ऐसे लिख सकते हैं alpha two x two equal to minus alpha one x one. तो दोनों साइड अल्फा टू से डिवाइड कर दीजिए, एक्स टू क्या हो जाएगा minus alpha one by alpha two times x one. तो देख लीजिए दोनों केस में आपका क्या मिल रहा है, एक दूसरे का मल्टीपल ही तो मिल रहा है ना, एक्स वन और एक्स टू एक दूसरे के मल्टीपल मिल रहे हैं। अगर किसी सेट में सिर्फ दो एलिमेंट हैं, अगर वो एल डी होता है तो दोनों, दोनों एलिमेंट एक दूसरे के मल्टीपल होते हैं। फर्स्ट पार्ट डन। अब आते हैं सेकंड पार्ट पर। यहाँ पर आपका एस क्या है, एस आपका से एक्स वन और एक्स टू दिया गया है और हमें क्या दिया गया है, एक दूसरे के मल्टीपल हैं। गिवन क्या है आपको यहाँ पर दिया गया है कि एक्स वन जो है ना ए टाइम्स एक्स टू के इक्वल होगा, तो मतलब ऐसे कह सकते हो x one minus a x two आपका क्या होगा, ये हमेशा जीरो होगा। कॉल it as equation से स्टार कह लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। अब हमें क्या शो करना है, हमें शो करना है कि हमारा ये जो सेट है सो that S आपका क्या है, एस एल डी है, आपको एल डी बताना। तो इसके एलिमेंट का लीनियर कॉम्बिनेशन इक्वल टू आप जीरो ले लीजिए, consider alpha one x one ले लिया plus alpha two x two equal to zero ले लिया। अगर मैं क्या करता हूँ, सपोज मैं एक्स वन की वैल्यू, अगर एक्स वन की वैल्यू मैं वन ले लेता हूँ और सॉरी अल्फा वन की वैल्यू और अल्फा टू की वैल्यू सपोज मैं ले लेता हूँ माइनस ए ले लेता हूँ, तो मुझे क्या मिलेगा x one minus a x two, और ये हमेशा जीरो के इक्वल होता है बाई इक्वेशन स्टार। तो इसका मतलब ए वाला जो इक्वेशन है से वन कह दे रहा हूँ, तो इक्वेशन वन के पास नॉन ट्रिवियल सॉल्यूशन आ गया ना। इक्वेशन वन has non trivial solution. इसके पास आपको कैसा मिल गया, नॉन ट्रिवियल सोल्यूशन मिल गया। अगर इसके पास नॉन ट्रिवियल सोल्यूशन मिलेगा तो आपका सेट क्या हो जाएगा, एल डी हो जाएगा। तो ये इंपॉर्टेंट रिजल्ट है। ये क्या कहता है, अगर किसी सेट में सिर्फ दो ही एलिमेंट है, अगर वो एल डी है तो एक दूसरे के मल्टीपल होंगे। अगर किसी सेट में सिर्फ दो ही एलिमेंट है, अगर एक दूसरे के मल्टीपल हैं तो हमेशा एल डी होंगे। क्लियर है यहाँ तक सभी को? चलिए अब नेक्स्ट प्रॉपर्टी पर आते हैं, फोर्थ वन। फोर्थ वन क्या कहता है, super set of L D set is L D. इसका कहने का मतलब क्या है, अगर suppose S is a subset of T दिया गया है एंड अगर आपका एस एल डी है, अगर छोटा वाला सेट एल डी है तो उस केस में बड़ा वाला सेट हमेशा क्या होता है, एल डी होता है। देन आपका टी भी क्या हो जाएगा, टी भी आपका एल डी हो जाएगा। अगर छोटा वाला सेट एल डी है तो बड़ा वाला हमेशा एल डी होता है। तो सपोज मैं क्या करता हूँ, एस को ऐसा ले लेता हूँ, एस सपोज मैं ऐसा लेता हूँ X one X two and so on X N ले लेता हूँ, और टी मैं ऐसा ले लेता हूँ X one X two and so on X N ले ले X N Y one Y two and so on Y M ले लेता हूँ। ठीक है, तो अब अगर देखो एस आपका क्या है, एस इज एल डी। अगर एस आपका एल डी है तो इसका मतलब क्या होगा, इसके एलिमेंट का अगर मैं लीनियर कॉम्बिनेशन लूँ alpha one X one alpha two X two and so on plus alpha N X N equal to अगर मैं जीरो ले लूँ तो यहाँ से क्या होगा, आपको एक अल्फा आई मिलेगा, alpha I which is not equal to zero, I की वैल्यू वन टू से लेकर एन तक। एक अल्फा आई तो हमें जरूर जीरो मिलेगा ना, एक अल्फा आई जरूर जीरो मिलेगा। अब मैं क्या करता हूँ, सपोज मैं ऐसे लेता हूँ alpha one X one alpha two X two ले लेता हूँ and so on alpha N X N ले लेता हूँ प्लस जीरो टाइम्स वाई वन लेता हूँ, जीरो टाइम्स वाई टू लेता हूँ and so on zero times Y M ले लेता हूँ इक्वल टू जीरो। अब देखो ए वाला इक्वेशन और ए वाला तो सेम ही है ना, ये सारे जीरो से ही मल्टीप्लाई करके जीरो ही बन जाएगा। अगर इसके पास नॉन ट्रिवियल सोल्यूशन है तो इसके पास भी होगा सेम, तो आप कह सकते हो there exist alpha I which is not equal to zero, I की वैल्यू वन टू से लेकर एन तक। तो यहाँ से हमें पता चलता है कि इस इक्वेशन के पास भी नॉन ट्रिवियल सोल्यूशन है। अगर इसके पास नॉन ट्रिवियल सोल्यूशन है तो टी आपका क्या हो जाएगा, एल डी हो जाएगा, है ना। तो यहाँ पर आप कह सकते हो equation star has non trivial solution, इसके पास कैसा सोल्यूशन है, नॉन ट्रिवियल सोल्यूशन है, इसलिए आपका टी भी एल डी बन जाएगा। ठीक है, ये फोर्थ रिजल्ट था।
और पांचवा रिजल्ट ऐड कर लीजिए। अगर सपोज आपको दिया जाता है S is a subset of T and अगर बड़ा वाला एल आई है, अगर बड़ा वाला सेट एल आई है, अगर टी एल आई है तो उस केस में एस भी आपका एल आई बनेगा। ये मैं आपके लिए छोड़ता हूँ, आप लोग इसे शो करना। अगर बड़ा वाला सेट एल आई है तो छोटा वाला हमेशा एल आई होता है, और अगर बड़ा वाला एल डी है ना तो जरूरी नहीं कि छोटा वाला एल डी मिले, छोटा वाला कुछ भी मिल सकता है। अगर छोटा वाला एल आई है तो बड़ा वाला चाहे एल आई भी हो सकता है, एल डी भी हो सकता है। लेकिन अगर छोटा वाला एल डी है तो बड़ा वाला एल डी होगा, अगर बड़ा वाला एल आई है तो छोटा वाला एल आई होगा। तो इस बात को आप लोग ध्यान में रखना। ये, ये कुछ इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स और प्रॉपर्टीज है थे लिए इस पे एल आई और एल डी सेट पे। आई होप आप लोगों को समझ आया होगा।